हेलो प्रिय दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Ashish Chikna में। तो दोस्तों आज बात करेंगे क्वांटम मैकेनिक्स का Symmetric Wave Function और AntiSymmetric Wave Function के बीच में क्या डिफरेंस होता है। तो दोस्तों इसके क्या क्या पॉइंट है आपके सामने हम लेके आए हैं, पॉइंट टू पॉइंट आपके सामने एक्सप्लेनेशन देंगे। एक साइड आपके पास सिमेट्रिक होगा, एक साइड आपके पास एंटी सिमेट्रिक होगा। जो हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो आपको नीचे जो बेल आइकन दिख रहा है उसको प्रेस कर लें ताकि वीडियो की हर अपडेट आप ऑटोमेटिक प्राप्त कर सकें। तो दोस्तों चलते हैं आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। अपनी कॉपी पेन निकाल के रेडी हो जाएं। एक साइड आपके पास है Symmetric Wave Function, एक साइड आपके पास है AntiSymmetric Wave Function. तो दोस्तों पहला पॉइंट Symmetric Wave Function में क्या है, एक एक पॉइंट आपके सामने बताते जाएंगे। They follow Bose Einstein static. Symmetry wave function किसको फॉलो करते हैं? बोस आइंस्टाइन स्टैटिक को फॉलो करते हैं। और AntiSymmetric Wave Function है फर्मी डायरा स्टैटिक को फॉलो करते हैं। पहली बात तो ये है आपके सामने। फिर बात करते हैं इसके सेकंड बात है, Symmetric Wave Function में अब आपके पास क्या है, ऑपरेटर आपके पास P है वो एक्सचेंज होता है। इसके अंतर्गत दोस्तों आपके पास ये इक्वेशन आपने लिखनी है और एंटी सिमेट्रिक आपके पास यहाँ पे माइनस लग जाता है, ओनली ये फर्क है। फिर बात करते हैं इससे आगे third number point. Third number point आपके पास है identical particle having integral spin quantum number are symmetry wave function. तो दोस्तों आइडेंटिकल मतलब सेम जो पार्टिकल होते हैं उसकी जो इंटीग्रल स्पिन होती है, क्वांटम नंबर आपके पास इंटीग्रल स्पिन होती है। अब आपके पास बात करते हैं इससे आगे एंटीसिमेट्री में थर्ड थर्ड नंबर पॉइंट है identical particle having half odd integral spin quantum number. तो दोस्तों AntiSymmetric Wave Function में आपके पास half odd integral spin quantum number होता है और इसमें आपके पास सिंपल इंटीग्रल स्पिन होती है Symmetric Wave Function में। तो दोस्तों तीनों पॉइंट आप नोट कर लें, पॉज कर लें, इसको स्क्रीनशॉट ले लें। फिर बात करेंगे इससे आगे फोर्थ नंबर पॉइंट और फाइव नंबर पॉइंट, ये आपके पास पेपर में आता है और ये आपके जो क्वांटम की यूनिट चल रही थी इसका फोर्थ जो आपके पास यूनिट चल रही थी इसका फर्स्ट आर्टिकल आपके पास ये है symmetry wave function according to syllabus.
फिर बात करते हैं इससे आगे सिमेट्रिक और एंटीसिमेट्रिक में फोर्थ नंबर पॉइंट आप देखिए। फोर्थ नंबर पॉइंट आपके पास है particle displays symmetric wave function. जो पार्टिकल होता है इसमें आपके पास डिस्क्राइब करता है, वो किसको डिस्क्राइब करता है, Symmetric Wave Function को डिस्क्राइब करता है, जिसको आप क्या कहते हैं, बोसोन्स बोलते हैं। और यहाँ पे एंटीसिमेट्रिक में क्या होता है, फर्मियोन्स होता है, जिसमें पार्टिकल क्या होते हैं, डिस्क्राइब करते हैं AntiSymmetric Wave Function के तहत, उसको क्या बोलते हैं, उसको फर्मियोन्स बोलते हैं। फिर बात करते हैं Symmetric Wave Function में आपके पास एग्जाम्पल है, वो आपके पास है फोनोन होता है, और उसके बाद आपके पास हाइड्रोजन मॉलिक्यूल में एटॉमिक नंबर दो है, मास नंबर आपके पास चार है। बात करते हैं इसके एग्जाम्पल की Anti Symmetric Wave Function की, तो इसके एग्जाम्पल में आपके पास इलेक्ट्रॉन आता है, प्रोटॉन आता है और न्यूट्रॉन आता है। तो दोस्तों आपके सामने हमने ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो आपके सामने बनाई है, सिमेट्रिक और AntiSymmetric Wave Function क्या होता है आपके पास आ जाए तो आप कैसे लिखेंगे। तो दोस्तों आप ऐसे लिखेंगे जैसे आप आपके सामने हमने पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन दिया है पॉइंट टू पॉइंट। तो जो हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे जो आपको बेल आइकन वाला बटन दिख रहा है उसको प्रेस कर लें। सभी विद्यार्थी अपने घरों पे होंगे, ठीक होंगे, अपने परिवार के साथ मौज मस्ती कर रहे होंगे, तो अपनी पढ़ाई को लूज न करें, अपने रेगुलर वे से पढ़ाई करते रहें। और इसकी जो प्रीवियस वीडियो जो क्वांटम की है वो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। तो आपके सामने कल हमने प्रिंसिपल ऑफ इंडिस्टिंग्विशेबल के बारे में आपके सामने पूरा का पूरा बताया था, आप पहले वो चेक कर लें। फिर आपके पास Symmetric Wave Function और AntiSymmetric Wave Function के बारे में है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर कर दें।